चलाई जा रही 102 महतारी एक्सप्रेस के वाहन चालक को बंटी सर्मा के द्वारा बुरी तरीके से लाठी डंडे के पिटने का मामला सामने आया है दरसल बरियों प्रात्मिक श्वास्त केंद्र से डिलेवरी केस लेकर 102 महतारी मेडिकल कॉलेज एस्प्रेस को खड़ी कर मरिज को एडमिट करने के तैयारी की जा रही थी इसि दोरान मेडिकल दुकान संचालक द्वारा वाहन किनारे करने को कहा गया था लेकिन 102 महतारी एक्सप्रेस वाहन धक्का चाप होने की वजह से वाहन चालक वाहन को जल्दी आगे नहीं बढ़ा पाया जिसके बाद मेडिकल दुकान संचालक बंटी सर्माद जोकी व्लॉक कॉंग्रेस अध्यक्ष है उसने अन्य शाथियों के द्वारा वाहन चालक को लाठे गंडे से मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया जिसके बाद घायल वाहन चालक को ततकाल मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भरती करवाया गया हालत नाजुक होने के कारण उसे नीजी अस्पताल में भरती कर आया गया जहां उसकी हलत गंभीर बनी हुई है इधर पुलिस ने मारबीट का मामला दर्ज कर आगे की कारवाई में जुट गई है तो बात को नहीं सुने और फिर गाड़ी को में आगे ले गया बैक करके ला रहा हूं तब तक कमल जैसवाल पाइलेट है एक चोदो में जो गाड़ी चलाते हैं उनको बहुत बुरी तरह से मारा गया है उनको डंडे से मारा गया है फायार के लिए बोले कर रहे हैं तो और किस में कोई प्राउबम नई था उनको ठीक है वापस हमलों से पूछ है क्यों गाड़ी खराब है हमलों भी उसमें कोई कुछ नहीं बोले हैं उनको नागाली गलोज की हैं हम लोगना कुछ किये वेस्तारी काम करते हैं किços पर अने पाइल गोगों से नौ मैने के चूट पाइलेट से पैट मेता तों एक सीर राफ में टूप बढ एक कर चोंट तक को बारे चोंटे लिएक लोगे को मैङ not जजल्यक्त एक सालाई। में ICO में है प्रेजिख अधिन गया गया है उसके बाद वह पिसमें जीवन उनका कंडिशन बहुत थराब है। जो महतारी एक्सप्रेस का था उसको डंडा से लोग मारपीट किये हैं जो सर्मा मेडिकर संचालक है उसके अन्य स्टाप के दॉड़ डंडा से मारपीट किये हैं उसको सीर में चोट लगा तो वहीं ततकाल हस्पिटल में इलाज रत है उसका जो सेकेंड साथी था टेकनिसियन वह आके मेरे पास रिपोर्ट कल साथ साम में किये हैं तो उसके लिखी रिपोर्ट जो परसुद किये हैं उसके अधार पर मारपीट के धाराओं के ताहत अपरात रंजिवत किया गया है अभी वहात एड्मिट है उनके बेड़र टिकट मिलने परात इलाज कर जो समंदी है प्रिधाराओं के ताहत कर वह किया जाएगा